हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल nr study में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि आप किस तरीके से assignment question paper को download कर सकते हैं। ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए है जिन्होंने जुलाई 2022 और जनवरी 2023 में इग्नू में न्यू एडमिशन लिए हैं और ये वीडियो उनके लिए भी है जो पहले से इग्नू में एनरोल है। तो आप इस वीडियो पर बने रहें। अगर आपने इग्नू में किसी भी कोर्स में एडमिशन लिया है तो उसके लिए आपको assignment question paper को सॉल्व करके अपने रीजनल सेंटर या स्टडी सेंटर पर सबमिट करना होता है और एग्ज़ाम भी देने होते हैं। असाइनमेंट और एग्ज़ाम का वेटेज इग्नू में अलग अलग होता है तो आपको दोनों ही देना कंपलसरी है, तभी आपका ये कोर्स पूरा माना जाएगा। आपको assignment question paper कहाँ से मिलेंगे इस बात की आपको कन्फ्यूज़न होता है कि कहाँ से आप इसको download कर सकते हैं। तो आपको इग्नू के assignment question paper IGNOU की ऑफिशियल वेबसाइट से ही मिलेंगे, जो कि हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो आप इस वीडियो पर बने रहें ताकि आप assignment question paper easily download कर सकते हैं। आपको सबसे पहले गूगल पर ignou dot A C dot in search करना है, जैसा कि आपको यहाँ दिखाया जा रहा है। आप जैसे ही गूगल पर IGNOU dot A C dot in search करते हैं तो आपको यहाँ पर एक इंटरफेस ओपन दिखाया जाएगा। आपको यहाँ पर सेकंड पर download पर क्लिक करना है। download ऑप्शन पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपको एक और इंटरफेस ओपन होता हुआ दिखाई देगा। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको एक इग्नू का और इंटरफेस ओपन दिखाई दे रहा है। यहाँ पर डाउनलोड्स में आपको नंबर ऑप्शंस दिए गए हैं, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं। आपको सिर्फ असाइनमेंट्स पे ही क्लिक करना है। अब हम क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर और भी प्रोग्राम वाइज आपका इंटरफेस ओपन हो गया है। इसमें हम आपको बैचलर डिग्री प्रोग्राम के assignment question paper आप किस तरीके से download कर सकते हैं वो देखेंगे। आपको यहाँ पर दिखाया जा रहा है बैचलर डिग्री प्रोग्राम, आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपको असाइनमेंट प्रोग्राम वाइज एक और लिस्ट ओपन होती है। यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ एक बीडीपी कोर्स दिया है बीए। ये इग्नू में बहुत पुराना कोर्स है। अगर आपने पहले इग्नू में बीडीपी या बीए में एनरोल किया है तो आप यहाँ पर अपने जुलाई 2022 और जनवरी 2023 के question paper download कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इग्नू में नए एनरोल हुए हैं तो आपको यहाँ पर जुलाई 2022 और जनवरी 2023 का ही इंटरफेस ओपन करना है। आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर नंबर ऑफ़ सब्जेक्ट्स की लिस्ट दिखाई देगी। आपको इसमें अपना सब्जेक्ट कोर्स सर्च करना है। यहाँ पर आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही question paper अवेलेबल है, तो आपको इन सभी में से अपना कोर्स चुनना है। कोर्स चुनने के बाद ही आप जैसे ही उस पर क्लिक करते हैं तो आपको question paper दिखाया जाएगा। जैसे कि मानते हैं कि आपका एक कोर्स है B H D L A one thirty five, आप क्लिक कर सकते हैं इस पर। यहाँ पर आपको कोर्स दिखाई दे रहा है। अगर आपने B A N S one eighty three आपका कोई सब्जेक्ट है हिंदी या इंग्लिश में तो आप यहाँ पर भी क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर हम आपको B H D L one thirty five पर क्लिक करके दिखाते हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर question paper download हो चुका है, आपको question paper दिखाया जा रहा है।
यहाँ पर question paper पे पहले से ही मेंशन है कि ये जुलाई 2022 और जनवरी 2023 के सेशन वालों के लिए है। आप question paper को अच्छे से रीड कर लें ताकि आपको असाइनमेंट बनाने में कोई दिक्कत ना आए। सब्जेक्ट नेम है हिंदी भाषा और विविध प्रयोग, तो आप सब्जेक्ट कोड और सब्जेक्ट नेम का ध्यान ज़रूर रखें। अब हम इस question paper को सॉल्व कर रहे हैं। इस question paper में आपको question paper से रिलेटेड सभी बातें बताई गई होगी, तो आप इस question paper को अच्छे से रीड कर लें ताकि आपका असाइनमेंट अच्छे से प्रेजेंट हो। आपको यहाँ पर बताया गया है कि आपको अपना असाइनमेंट कब सबमिट करना है, रीजनल सेंटर या स्टडी सेंटर पर। ये question paper आपको 100 मार्क्स का दिया जाएगा और नंबर ऑफ़ क्वेश्चन सभी में अलग-अलग होते हैं, तो आप कंफ्यूज ना हो। ये question paper तीन पार्ट्स में डिवाइड है। टोटल नंबर ऑफ़ क्वेश्चन 10 है, सभी का वेटेज उसके सामने दिया गया है। आप इसी तरीके से बाकी question paper भी download कर सकते हैं IGNOU की वेबसाइट से। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ये वीडियो उन दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें जो इस कोर्स को कर रहे हैं।